हेलो बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए। क्वेश्चन कह रहा है if velocity, time and force were chosen as basic quantities, find the dimensions of mass. अब ये मत कहना कि यह मास जो होता है ये तो खुद में ही फंडामेंटल क्वांटिटी है, तो ये किसी और फंडामेंटल क्वांटिटी से एक्सप्रेस नहीं कर सकते। लेकिन इन्होंने बोला है कि कोई डिराइव्ड, अब ये तीनों क्या है, डिराइव्ड क्वांटिटी है, मतलब तीनों तो नहीं कहेंगे, मतलब वेलोसिटी और जो फोर्स है डिराइव्ड क्वांटिटी है और टाइम एक फंडामेंटल क्वांटिटी है। आपको मास को इनमें एक्सप्रेस करना है, ठीक है ना। तो देखो, या तो आप इन चारों का रिलेशन आपको पता हो, mass, time, velocity and force का, तब हो जाएगा। अदरवाइज मान लो नहीं पता। अब इन्होंने जो क्वेश्चन सॉल्व किया है, इन्होंने ये मान के चला है कि आपको कुछ रिलेशन पता है। तो हमें पता है कि फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। और एक्सेलरेशन क्या होता है, velocity by time, change in velocity per unit time. अब यहाँ पर तीनों चीज़ आ गई ना, मास आ गया, वेलोसिटी आ गया और टाइम आ गया, ठीक है। तो मास को एक तरफ ले जाइए तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, फोर्स के लिए इन्होंने एफ माना है, टाइम के लिए कैपिटल टी और वेलोसिटी के लिए माइनस, मतलब वेलोसिटी के लिए वी माना है और ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। मान लीजिए कि आपको ये रिलेशन याद नहीं था, force is equal to mass into acceleration, तब कैसे करेंगे मैं वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, जो कि आपको आना भी चाहिए, ठीक है। तो देखिए कहानी कुछ ऐसे है कि हमें एक्सप्रेस करना है मास को किस किस में, वेलोसिटी में, फोर्स में और टाइम में, इतना ही है ना। तो हम ये मान लेते हैं कि जो मास है ना वो इन बातों पे डिपेंड कर रहा है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शन कर देते हैं, ठीक है, और तीनों को गुणा कर देते हैं। अब हमें नहीं पता है कि इनकी पावर कितनी है, कि, तो हम क्या मान लेते हैं ए बी एन सी, ठीक है। तो अगला स्टेप होगा, अगला स्टेप होगा कि ये प्रोपोर्शनलिटी का जो साइन है इसको हटाना है और एक कांस्टेंट इन्वॉल्व कर लेना है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब हमें पता है बाय प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी कि जो dimension इधर होगा वही dimension इधर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ मास का dimension होता है एम, एल का dimension यहाँ पे ज़ीरो है, टी का भी ज़ीरो है, ठीक है ना। इतना मैं लिख सकता हूँ ना, एल की पावर ज़ीरो, टी की पावर ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर कोई है ही नहीं, यहाँ पे मास का dimension एम लिख दिया है। अच्छा इधर देखते हैं वेलोसिटी है ना, तो वेलोसिटी क्या होता है, एल टी माइनस वन होता है, इसकी पावर यहाँ पर कितनी गिवन है आपको, ए गिवन नहीं है, हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किया, इन्हीं ए बी सी को निकालना हमारा काम है अभी फ़िलहाल के लिए। अच्छा फोर्स क्या होता है, फोर्स का dimension पता है M L T minus two, ठीक है, इसकी पावर बी हो गया। अच्छा टाइम के लिए आप टी लिखेंगे और इसकी पावर यहाँ पर सी है, क्लियर इतनी बात। तो इस तरीके से ये पूरा हुआ। अच्छा अभी थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, एल को अलग करते हैं, एम को अलग करते हैं, ठीक है। तो देखो कैसे कर रहे हैं, यहाँ पे बताइए एम की पावर यहाँ पर बी है ना, तो लिख दिया एम बी, ठीक है, अब एल की पावर सोचते हैं, यहाँ पे एल की पावर ए है तो ए लिखा, क्या और कहीं एल है? बिल्कुल एल है, एल यहाँ पर भी है पर इसकी पावर क्या है? बी, तो यहाँ क्या हो जाएगा? ए प्लस बी हो जाएगा, समझ रहे हो ना, क्योंकि सब मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना। अच्छा टी की पावर देखिए, यहाँ पर टी की पावर है माइनस ए, सोचो ज़रा, यहाँ पर टी की पावर माइनस ए है। अच्छा तो यहाँ पर टी की पावर क्या है? सी, तो प्लस सी कर दिया, एक मिनट कलर दूसरा ले लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर टी की पावर है माइनस टू बी, तो लिख लेते हैं माइनस टू बी, ठीक है। और यहाँ क्या है dimension? M L zero T zero, ठीक है ना। अब देखिए बाय प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या कहता है, जो dimension एम का यहाँ पर है वही एम का यहाँ होना चाहिए। तो यहाँ पर एम की पावर है ज़ीरो, सॉरी वन है, नॉट ज़ीरो, कैसी बातें कर रहे हो, एम की पावर है वन, तो यहाँ वन लिखा, उधर एम की पावर क्या है? बी, इसका मतलब बी की वैल्यू क्या हो गई? वन हो गया। ये हमारा पहला इक्वेशन सॉल्व हो गया, मतलब पहला वेरिएबल जो इंट्रोड्यूस किया था वो हमारा निकल गया। दूसरा है बी को निकालना है, तो चलो एक बार यहाँ पर एल की पावर ज़ीरो है तो यहाँ ज़ीरो लिखा, इधर एल की पावर क्या है? ए प्लस बी, और बी की वैल्यू हमें पता है वन, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? ए की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, समझ आए ना। अगर यहाँ वन रखोगे, यहाँ ज़ीरो रखोगे, यहाँ पे बराबर ए रखोगे और फिर प्लस में करोगे तो बी की ए की वैल्यू क्या आएगी? माइनस वन ही तो आएगी, ठीक है। तो ये आ गया माइनस वन। अब अगला है हमारा सी निकालने का काम, तो सी तीसरी इक्वेशन से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें समझ, एक मिनट, हाँ हमें यहाँ समझ आ रहा है कि यहाँ पर t की वैल्यू ज़ीरो है तो ज़ीरो लिख दिया, बराबर इक्वेशन क्या है? Minus A plus C minus two B, ठीक है। हमें पता है ए की वैल्यू है minus A, minus one, sorry minus one है, और यहाँ पे पहले से माइनस वन है तो प्लस हो जाएगा, ये हो गया। सी की वैल्यू हमें निकालना है, बी की वैल्यू हमें पता है वन है तो यहाँ पे टू हो जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे सी की वैल्यू क्या पता चल जाएगी? सी की वैल्यू हो जाएगी वन। क्लियर है इतनी बात? तो इस तरीके से ए की वैल्यू आ गई माइनस वन, जो कि इस तरीके से लिखना है। बी की वैल्यू आ गई हमारे पास प्लस वन, मतलब एफ की पावर वन, और टी की वैल्यू आ गई, सॉरी सी की वैल्यू आ गई वन, तो यहाँ पर टी की पावर वन है। क्या यही तो आया था v माइनस वन और एफ और टी की पॉजिटिव पावर, यही तो था। एफ और टी का पॉजिटिव पावर वन वन और वी का पावर माइनस वन, ठीक है। तो कुछ समझ आया कैसे करना है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको करने आने चाहिए।